हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे adjective का पार्ट 2 और ये सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए, एसएससी एग्जाम्स के लिए और इंश्योरेंस और मैनेजमेंट के एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। पर्टिकुलरली स्पॉटिंग एरर को सॉल्व करने में, फिलर्स को सॉल्व करने में और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के पार्ट को सॉल्व करने में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, यहाँ पर मैंने बताया है कि किस तरीके से हम adjective को फॉर्म करते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे कि नाउन से adjective को किस तरीके से फॉर्म करते हैं। जैसे अफेक्शन एक वर्ड है तो उसका जो adjective फॉर्म होगा वो होगा अफेक्शनेट। ठीक है, अफेक्शन का मतलब प्यार और अफेक्शनेट मतलब प्यारा। ऑस्पीस, कोई भी डिवाइन चीज़ को हम ऑस्पीस बोलते हैं। ऑस्पीसियस का मतलब होता है शुभ या मंगलकारी या बहुत ही अच्छा। बीस्ट का मतलब जानवर, बीस्टली मतलब जानवर जैसा। ब्रेथ मतलब सांस, ब्रेथलेस एकदम से रेस्टलेस जो हो रहा है उस व्यक्ति को हम ब्रेथलेस बोलते हैं। कार्सिनोजेनिक सब्सटेंस होता है जिससे कैंसर होता है, तो कार्सिनोजेनिक एक ऐसी चीज़ को वो हम बोलेंगे, ऐसे सब्सटेंस को बोलेंगे जो कैंसर को क्रिएट करता है, कैंसर को डेवलप करता है। कॉन्स्टिट्यूशन मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल यानी संविधान से संबंधित। क्रिस्टल मतलब क्रिस्टलाइन, ये एक वर्ड साइंस में या केमिस्ट्री में यूज़ होता है। नाइट, ये एक टाइटल है, नाइटली का मतलब होगा बहादुर या ब्रेव। निगार्ड हम बोलते हैं एक कंजूस व्यक्ति को, और निगार्डली हम बोलेंगे कंजूस या कं, एक कंजूस बिहेवियर जो होगा उसको हम निगार्डली बोलेंगे। तो आगे देखते हैं, ये है आपके वर्ब से किस तरीके से adjective बनेंगे। जैसे आंसर का होगा आंसरेबल, अट्रैक्ट का होगा अट्रैक्टिव, बेनिफिट का होगा बेनिफिशियल यानी लाभदायक, बॉदर मतलब परेशान करना और बॉदरसम मतलब परेशान करने वाला, बॉदरसम कोई भी कोई भी व्यक्ति या वस्तु। कैच का मतलब पकड़ना, कैची का मतलब अट्रैक्टिव होता है। कैची का मतलब आ, कोई चीज़ जो आपका ध्यान खींचे उसको हम बोलते हैं कैची, जैसे कैची एडवर्टाइजमेंट्स होते हैं। डाइजेस्ट का डाइजेस्टेबल जिसको आप डाइजेस्ट कर सकते हैं। फैदम का मतलब होता है नापना या मेज़र करना, फैदम लेस जिसको आप मेज़र नहीं कर सकते। गेन का मतलब प्राप्त करना, तो गेन फुल मतलब जो फ़ायदेमंद है। इनहेबिट का मतलब रहना और इनहेबिटेबल जो रहने योग्य है। तो इस तरीके से ये वर्ड्स हैं। कुछ adjective हैं तो उससे adjective से adjective किस तरीके से बनेगा। ब्लैक का मतलब काला, ब्लैकिश का मतलब थोड़ा काला सा, लोन का मतलब होता है सिंगल, और लोनली और लोनसम का मतलब होता है अकेला फील करना। ये काफ़ी अच्छे वर्ड हैं। सेवन और सेवन फोल्ड, सेवन का जो adjective होगा वो सेवन फोल्ड होगा, मतलब सात तरीके से। सिक का मतलब बीमार, सिकली मतलब बीमार जैसा, जैसे सिकली फीलिंग होती है। होल का मतलब पूरा और होलसम का मतलब होता है हेल्दी या न्यूट्रिएंट। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है ये।
Adjective की तीन डिग्रीज होती हैं, इनको आप, ये बेसिक चीज़ें हैं, इनको आप पहले से ही जानते होंगे, पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव। ये तीन डिग्रीज होती हैं adjective की, जिसके थ्रू हम adjective की क्वालिटी बताते हैं। पॉजिटिव डिग्री के थ्रू हम नाउन की क्वालिटी बता, बताते हैं। कंपैरेटिव के थ्रू हम दो व्यक्ति या वस्तु को कंपेयर करते हैं, और सुपरलेटिव के थ्रू हम किसी ग्रुप में एक व्यक्ति को या एक वस्तु को बेस्ट बताते हैं या कंपेयर करते हैं। जैसे this is a small town, वो टाउन कैसा है, स्मॉल है, तो स्मॉल एक adjective हुआ और स्मॉल जो है वो पॉजिटिव डिग्री में है, ठीक है। अब this town is smaller than Agra, तो यहाँ पर स्मॉलर जो है वो कंपैरेटिव डिग्री है, क्योंकि इस टाउन को हम कंपेयर कर रहे हैं आगरा जो टाउन है उससे। और this town is the smallest in India, ठीक है, तो यहाँ पर स्मॉलेस्ट ये सुपरलेटिव डिग्री है। सुपरलेटिव डिग्री से पहले हम यहाँ पर दा लगाते हैं, और ये कंपैरेटिव डिग्री है सेकंड सेंटेंस, और ऊपर वाला जो है वो पॉजिटिव डिग्री है। तो ग्रुप वन में ऐसे adjectives आते हैं जिसमें हम ई आर और ई एस टी लगाते हैं कंपैरेटिव और सुपरलेटिव बनाने के लिए। ग्रुप टू में जो बड़े वर्ड हैं, जो दो या तीन सिलेबल वाले वर्ड हैं, जैसे इंटेलिजेंट है, ब्यूटीफुल है, डिफ़िकल्ट है, ठीक है, तो इनके पहले हम मोर लगाते हैं, ई आर ना लगाते हुए हम मोर या मोस्ट लगाते हैं। जैसे बिग है तो एक सिंगल वर्ड है, ठीक है, एक बार में आप बोल सकते हैं उसको बिग, लेकिन इंटेलिजेंट को आप इंटे इंटेलिजेंट चार बार में आपको बोलना पड़ेगा, या ब्यूटीफुल को आपको दो बार में, तीन बार में बोलना पड़ेगा ब्यूटीफुल, ठीक है। तो ये दो या तीन सिलेबल वाले जो वर्ड हैं, इसके आगे आप मोर या मोस्ट लगाते हैं, और जो सिंगल वर्ड हैं, बिग हुआ, स्मॉल हुआ, डार्क हुआ, इसमें आप ई आर और ई एस टी लगा के कंपैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री हम बनाते हैं, और सुपरलेटिव डिग्री से पहले हम द लगाते हैं, इसको आप ध्यान रखिए। जैसे यहाँ पर मैंने ग्रुप थ्री के ये कुछ वर्ड दिए हैं, जैसे गुड या वेल का जो कंपैरेटिव डिग्री होगी वो बेटर होगी और सुपरलेटिव बेस्ट होगी, ठीक है। बैड की कंपैरेटिव डिग्री वर्स होगी या वर्स्ट होगी सुपरलेटिव डिग्री। वर्सन जो है वो वर्ब है, इसमें ईडी आप लगा सकते हैं, वर्सेंट, ठीक है। लिटिल, लेस और लीस्ट, लिटिल का मतलब थोड़ा, बहुत कम, लेस का मतलब और भी कम, लीस्ट का मतलब सबसे कम, ठीक है। ए ये डिग्रीज यहाँ पर दी, इनसे पहले दा आप लगाएंगे। मच का मोर होगा और मोस्ट होगा, मैनी का भी मोर होगा और मोस्ट होगा, लेट का लेटर होगा और लेटेस्ट होगा। इन दोनों वर्ड्स में क्या डिफरेंस है मैं अभी आपको बताऊंगा, लेटेस्ट में क्या डिफरेंस है ये पूरा अभी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। ओल्ड की जो डिग्रीज हैं वो ओल्ड, ओल्डर और ओल्डेस्ट होती हैं, इसको हम पर्सन या थिंग्स के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। एल्डर और एल्डेस्ट, इनको कंपैरेटिव डिग्री में हम इस्तेमाल नहीं करते, ये एक ही फैमिली के मेंबर्स के लिए इनको हम एट्रीब्यूटिवली इस्तेमाल करते हैं। इनको हम कंपैरेटिव डिग्री की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, इनको हम नहीं कर सकते। इसके यूजेस मैं अभी बताऊंगा आपको सारे। फार मतलब दूर, फार्दर और दूर, और फारदेस्ट सबसे दूर। और फर्दर जो वर्ड है ये अलग है, इसका मतलब होता है एडिशनल या मोर या और ज़्यादा।
ठीक है, आउट, आउटर और आउट पॉजिटिव डिग्री है, आउटर कंपैरेटिव डिग्री है, अटमोस्ट या अटरमोस्ट ये होंगी इसकी सुपरलेटिव डिग्रीज। आगे हम देखते हैं the following comparatives are used as positive adjectives attributively and not in comparison. ये जो वर्ड नीचे दिए हैं इनको हम कंपैरेटिव डिग्री की तरह यूज़ नहीं करेंगे, इनको केवल हम पॉजिटिव डिग्री की तरह यूज़ करेंगे। जैसे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर मतलब पहले वाले प्राइम मिनिस्टर, लेटर मतलब बाद वाला, ठीक है, ये L A double T E R later इसको बोलेंगे, इसको लेटर नहीं बोलेंगे, ये लेटर है इसका मतलब है बाद वाला, एल्डर मतलब बड़ा, आ, खून के रिश्ते में जो बड़ा है उसको हम बोलेंगे एल्डर, और जो उम्र में बड़ा है उसको बोलेंगे ओल्डर। अपर ऊपर वाला, आउटर बाहर वाला, इंटीरियर अंदर, पोस्टीरियर, पोस्टीरियर का क्या मतलब है? पोस्टीरियर का मतलब होता है आफ्टर, एंटीरियर का मतलब बिफोर, माइनर मतलब छोटा, मेजर, मेजर का मतलब होता है एक्चुअली 18 साल से बड़ा जो व्यक्ति होता है उसको मेजर बोलते हैं, माइनर 18 साल से नीचे का व्यक्ति। अल्टीरियर का क्या मतलब है? अल्टीरियर का मतलब है छुपा हुआ, जैसे अल्टीरियर मोटिव्स का मतलब होता है छुपा हुआ कोई, आ, आ, छुपा हुआ कोई एम या छुपा हुआ कोई काम, अल्टीरियर, और एक्सटीरियर मतलब बाहर वाला। तो यहाँ पर ये मैंने एग्जाम्पल दिए हैं, ये आप पूरा पढ़ सकते हैं। और लेटर, लेटर इसके में, इसमें डिफरेंस क्या है ये अभी मैं बताऊंगा आपको। Later and latest refer to time, ठीक है, ये लेटर इसको हम पढ़ेंगे एल ए टी ई आर को, इसको लेटेस्ट पढ़ेंगे। तो लेटर और लेटेस्ट दोनों ही टाइम के रिलेशन में यूज़ होते हैं, जबकि लेटर और लास्ट ये पोजीशन के रिलेशन में यूज़ होते हैं। बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है ये, इसको आप क्लियर करें। जैसे the later part of this novel is not very interesting, incorrect क्यों है? क्योंकि यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि नॉवेल का जो, जो फिजिकली जो आखिरी वाला हिस्सा है, जो सेकंड, सेकंड हाफ है, वो इंटरेस्टिंग नहीं है। तो हम फिजिकल सेंस में यहाँ बात कर रहे हैं और लेटर आता है टाइम के सेंस में, तो इसलिए लेटर वर्ड यहाँ पर यूज होगा। अब ये वाला सेंटेंस देखिए, इसमें हमने लास्ट न्यूज़ बोला है, जबकि क्या होता है, न्यूज़ टाइम के हिसाब से चलती है, पोजीशन के हिसाब से नहीं, तो इसलिए यहाँ पर लेटेस्ट न्यूज़ बोलना सही होगा। एल्डर, ओल्डर, एल्डेस्ट, ओल्डेस्ट, देखिए एल्डर और एल्डेस्ट ये जो ब्लड रिलेशंस होते हैं, खून के जो रिश्ते होते हैं एक ही फैमिली के, उसके लिए इस्तेमाल होता है और उसको, उसको भी हम एट्रीब्यूटिवली यूज़ करते हैं। जैसे he is my elder brother या he is the eldest in the family, तो इस तरीके से हम इसको यूज़ करते हैं। ओल्डर और ओल्डेस्ट को हम जनरल सेंस में यूज़ करते हैं पर्सन के लिए और थिंग्स के लिए। सपोज आपका फ्रेंड है तो उसके लिए आप बोल सकते हैं, अगर यदि वो आपसे 2 साल बड़ा है तो आप बोल सकते हैं he is older than me, लेकिन भाई के लिए आप नहीं बोलेंगे, भाई के लिए बोलेंगे he is my elder brother, compare उसको नहीं करेंगे।
जैसे यहाँ पर ये दिया है I have an elder brother, ये करेक्ट सेंटेंस है। और Mohan is the oldest man in the town, ये करेक्ट सेंटेंस है। यहाँ पर हम एल्डेस्ट नहीं लगाएंगे क्योंकि मोहन फैमिली का मेंबर नहीं है। आगे हम देखते हैं फार का जो, अ, कंपैरेटिव डिग्री है वो फार्दर है, फारदेस्ट है। ये डिस्टेंस को इंडिकेट करता है, जबकि फर्दर का मतलब होता है मोर या एडिशनल। ठीक है, जैसे ये सेंटेंस आप देखिए, Mathura is farther from Gwalior than Agra, ये सेंटेंस सही है। The fog is so thick I can't see farther than about ten metres, मतलब मैं दस मीटर से आगे नहीं देख सकता। ये करेक्ट सेंटेंसेस हैं। I do not need any further assistance, ये नीचे वाला सेंटेंस करेक्ट है, ऊपर वाला जो फार्दर दिया है ये इनकरेक्ट है। नियरेस्ट का मतलब होता है सबसे पास, नेक्स्ट का मतलब होता है अगला। ठीक है, नियरेस्ट देखिए, नियरेस्ट डिनोट डिस्टेंस, सबसे पास होगा उसी को तो हम डिस्टेंस के सेंस में बोलेंगे। और नेक्स्ट का मतलब होता है, नेक्स्ट डिनोट करता है पोजीशन को, नियरेस्ट, अ, डिनोट करता है डिस्टेंस को। देखिए, this is the next hospital to my house, ये गलत क्यों है? क्योंकि हम सीरीज नहीं बता रहे हैं कि काफ़ी सारे हॉस्पिटल हैं, दस हॉस्पिटल हैं, उसमें से आप नेक्स्ट हॉस्पिटल बता रहे हैं। तो यहाँ पर आप बोलना चाह रहे हैं this is the nearest hospital to my house, ये सबसे पास है मेरे हॉस्पिटल के। नेक्स्ट आप तब इस्तेमाल करेंगे, अ, जब सीरीज़ की आप बात करेंगे, ठीक है, कि नेक्स्ट हाउस मतलब अगला हाउस और नेक्स्ट टू नेक्स्ट हाउस मतलब उससे भी अगला हाउस, तब आप यूज़ करेंगे इसको। तो नियरेस्ट डिनोट डिस्टेंस और नेक्स्ट हम बोलते हैं पोजीशन के लिए, पोजीशन को बताने के लिए। अब देखिए यहाँ पर देखिए, please stand, stand nearest to him, तो इसके लिए आप बोलेंगे please stand next to him, मतलब उसके बगल में खड़े हो जाओ। ठीक है, तो सब चार पांच लोग लाइन से खड़े हैं तो हम पोजीशन दिखा रहे हैं, तो इसलिए पोजीशन को दिखाने के लिए यहाँ पर नेक्स्ट वर्ड का इस्तेमाल होगा। आगे हम देखते हैं the comparative in E R is not used when we compare two qualities in the same person और थिंग। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये कॉन्सेप्ट है। एक ही व्यक्ति की जब हम दो क्वालिटी बताएंगे तो हम, हम जो कंपैरेटिव डिग्री है उसको, उसमें ई आर ना लगाते हुए पॉजिटिव डिग्री से पहले हम मोर लगाएंगे, क्योंकि वाइजर देन यदि मैं बोलूँगा इस सेंटेंस में तो उसका मतलब होगा कि दो व्यक्ति को हम कंपेयर कर रहे हैं। ठीक है, तो वाइजर देन यहाँ पर गलत होगा। यदि एक ही व्यक्ति की दो क्वालिटीज़ हम कंपेयर कर रहे हैं तो उसमें हम, अ, जो पॉजिटिव डिग्री है उसमें ई आर ना लगाते हुए उससे पहले हम मोर लगाएंगे। Ram is more wise than strong, मतलब राम वाइज ज़्यादा है, इंटेलिजेंट ज़्यादा है और स्ट्रॉन्ग कम है। तो ये सेंटेंस सही है, बहुत अच्छा ये कॉन्सेप्ट है।
और कंपैरेटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री और देन के बाद, ठीक है, आ, हम एनी अदर लगाएँगे। देखिए इसको ऐसे समझिए आप, Shyam is more intelligent than any student in his class. यदि मैं इसको बोलता हूँ कि एनी स्टूडेंट, तो एनी स्टूडेंट में तो श्याम भी आ जाएगा, ठीक है, लेकिन मैं बोलना चाहता हूँ कि श्याम किसी भी दूसरे स्टूडेंट से ज़्यादा इंटेलिजेंट है, तो इसलिए मोर के बाद यहाँ पर, यहाँ पर एनी अदर का प्रयोग होगा। Shyam is more intelligent than any other student in the class, क्योंकि स्टूडेंट स्टूडेंट में हम कंपेयर कर रहे हैं, तो इसलिए उसमें से श्याम को आपको निकालना होगा। तो ये नीचे वाला सेंटेंस यहाँ पर सही है। और following adjectives are followed by to, in adjective से पहले हम टू का प्रयोग करेंगे, देन का नहीं। इंफीरियर, सुपीरियर, प्रायर, इनको आप पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये सेंटेंस दिए हैं, ये इनकरेक्ट है, ये करेक्ट है, और नीचे वाला भी करेक्ट है। यहाँ पर टू लगाया है और यहाँ पर अपॉस्ट्रोफी एस लगाया, इसलिए ये करेक्ट है। यहाँ पर अपॉस्ट्रोफी एस नहीं लगा, लेकिन उसकी जगह दैट ऑफ का प्रयोग किया है, तो इसलिए ये नीचे वाला सेंटेंस भी आपका करेक्ट है। आगे देखते हैं हम, ये जो वर्ड यहाँ पर दिए हैं इनको आप कंपेयर नहीं कर सकते क्योंकि अपने आप में ये कंप्लीट होते हैं। जैसे स्क्वायर को आप कंप्लीट, अ, कंपेयर नहीं कर सकते, मतलब दो स्क्वायर हैं तो आप ये नहीं बोल सकते कि एक स्क्वायर दूसरे स्क्वायर से ज़्यादा स्क्वायर है। मोर स्क्वायर आप नहीं बोल सकते, क्योंकि यदि आप मोर स्क्वायर बोलेंगे तो वो स्क्वायर ही नहीं रहेगा। यदि आप लेस स्क्वायर बोलेंगे तो वो स्क्वायर ही नहीं रहेगा। तो इसलिए स्क्वायर, राउंड, यूनिक, इटर्नल, ये ऐसे वर्ड हैं, इनको आप कंपेयर नहीं कर सकते। सपोज परफेक्ट है तो आप, यदि आप मोर परफेक्ट बोलते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि उसमें परफेक्ट का मतलब ये हुआ कि उसमें पहले ही सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, पहले से ही वो परफेक्ट है। और यदि आप मोर परफेक्ट बोलेंगे तो इसका मतलब ये हुआ कि उसमें आप कुछ और जोड़ सकते हैं, और जब आप कुछ और उसमें जोड़ सकते हैं तो वो चीज़ परफेक्ट हो ही नहीं सकती। तो इस तरीके से इनको आपको कंपेयर नहीं करना है। जैसे our field is more square, ये गलत है, मोर स्क्वायर आप नहीं बोल सकते। Our field is square in shape, केवल ऐसे आप बोल सकते हैं। This is the most unique, unique अपने आप में मोस्ट ही होता है, तो इसलिए मोस्ट नहीं लगा सकते, केवल यूनिक बोलेंगे। परफेक्ट से पहले मोर नहीं लगा सकते, केवल परफेक्ट बोलेंगे। तो इस तरीके से आप इनको आप, अ, यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए most powerful of all other king, other का जो प्रयोग है हम कंपेरेटिव डिग्री में करते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम क्या यूज़ कर रहे हैं, मोस्ट, मतलब सुपरलेटिव डिग्री, इसलिए अदर यहाँ से हम हटाएँगे और इस सेंटेंस को बोलेंगे Alexander was the most powerful of all kings. ये करेक्ट सेंटेंस है। दो व्यक्ति की जब हम तुलना करेंगे तो कंपेरेटिव डिग्री का प्रयोग करेंगे, जैसे शार्पेस्ट का इसमें प्रयोग किया है जो कि गलत है, शार्पर का हम प्रयोग करेंगे, ये सेंटेंस सही है।
और यहाँ पर देखिए रिपीटिशन को रोकने के लिए weather of Bangalore is better than that of Agra. ऊपर वाला सेंटेंस इनकरेक्ट इसलिए है क्योंकि बेंगलोर के मौसम की तुलना हम आगरा से कर रहे हैं, जबकि हमें बेंगलोर के मौसम की तुलना आगरा के मौसम से करनी है। तो इसलिए आगरा के मौसम को दिखाने के लिए आप दैट ऑफ बोल सकते हैं। दैट ऑफ हम यूज़ करते हैं सिंगुलर में और दोज ऑफ हम यूज़ करते हैं प्लूरल में। और यहाँ पर आप एक एग्जाम्पल और देख सकते हैं, ये डबल कंपैरेटिव हम यूज़ नहीं करेंगे, जैसे डार्कर भी लगा दिया और मोर भी लगा दिया तो ये गलत है, नीचे वाला सेंटेंस आपका सही है। आगे देखते हैं प्रेफरेबल के बाद, प्रेफरेबल से पहले हम मोर नहीं लगाएँगे और प्रेफरेबल के बाद हम देन नहीं लगाएँगे। ये दो रूल आप याद रखिए, प्रेफरेबल से पहले आप मोर नहीं लगाएँगे और उसके बाद आप देन नहीं लगाएँगे। तो नीचे वाला जो सेंटेंस है ये सही है, इससे पहले यहाँ पर मोर नहीं लगाया और इससे पहले यहाँ देन नहीं लगाया, तो ये सेंटेंस सही है। लेस हम बोलते हैं क्वांटिटी के लिए, फ्यूअर हम बोलते हैं नंबर के लिए। जैसे यहाँ पर हम रन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम फ्यूअर का प्रयोग करेंगे, लेस का नहीं। फर्स्ट टू जो एक्सप्रेशन है वो सही है, पहले ऑर्डिनल और कार्डिनल में से पहले ऑर्डिनल नंबर आएगा, फर्स्ट आएगा फिर टू आएगा, ठीक है। I saw only the first two chapter, ये सही है, ठीक है। टू फर्स्ट हम नहीं बोलेंगे, फर्स्ट टू हम बोलेंगे। टू फर्स्ट हम यूज़ कर सकते हैं, आ, लेकिन ऐसा रेयरली ही होता है। टू फर्स्ट हम जब बोलेंगे जब एक ही क्लास में या एक ही सिचुएशन में दो व्यक्ति हैं और दोनों के बराबर बराबर मार्क्स आ गए हैं, तो उस सिचुएशन में हम टू फर्स्ट बोल सकते हैं, लेकिन नॉर्मली ऐसा होता नहीं है। जो सही एक्सप्रेशन है वो द फर्स्ट टू ही है। ग्रेजुअल इंक्रीज के लिए हम कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ करते हैं। जैसे तापमान बढ़ता गया तो it grew hotter and hotter, क्योंकि पहले वो 10 डिग्री होगा, फिर 20 होगा, फिर 30 होगा, ठीक है। तो इसलिए हम कंपैरेटिव डिग्री का इस्तेमाल करेंगे। अगर हॉट एंड हॉट हम बोलते हैं, it grew hot and hot, तो इसका मतलब तो ये होगा कि टेम्परेचर एक ही जगह पर स्टेबल रहा, लेकिन यदि वो बढ़ता जा रहा है तो उसको हम बोलेंगे it grew hotter and hotter. और when two adjectives in different degrees are used each should be complete, ये, ये इंपॉर्टेंट रूल है। जैसे यहाँ पर आप बोलते हैं एज गुड एज, यहाँ पर आपने बेटर के बाद देन लगाया है तो ये, ये कंप्लीट है और सही है, लेकिन एज गुड यहाँ पर इनकम्प्लीट है। यहाँ पर आपको बोलना पड़ेगा एज गुड एज, ये पूरा बोलना पड़ेगा आपको। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये वाला रूल। ये फिक्स एक्सप्रेशंस हैं, इनको आप चेंज नहीं कर सकते। जैसे एट प्रेजेंट की जगह आप इन प्रेजेंट नहीं बोल सकते। एट प्रेजेंट का मतलब है नाउ, इनको आप चेंज नहीं कर सकते। बिफोर लॉन्ग का मतलब है सून, इन फ्यूचर का मतलब है फ्रॉम नाउ ऑन। तो इस तरीके से इसको आप, आपको यूज़ करना है और इनमें कोई भी चेंजेस आपको नहीं करने हैं।
यहाँ पर दिया है at best in black and white. In black and white का मतलब है कि लिखित में कोई चीज़ आपको चाहिए in black and white. From bad to worse, ठीक है, मतलब बेकार से और बेकार होते जाना। थ्रू थिक एंड थिन, इसका मतलब होता है सभी समय पर साथ निभाना किसी व्यक्ति का। Through thick and thin. The long and short का मतलब है ब्रीफ, और फॉर बेटर और फॉर वर्स इसका मतलब है whether you like it और नॉट. ये है adjective की करेक्ट फॉर्म, इनके ऊपर काफ़ी सेंटेंसेस बनते हैं। जैसे सिल्क का सिल्कन होगा, इल गॉटन क्या होता है, इल गॉटन का मतलब होता है ख़राब तरीके से, ख़राब तरीके से किसी काम को किया गया। जैसे इल गॉटन मनी मतलब गलत तरीके से उस पैसे को कमाया गया। प्रूवन मतलब जो प्रूव हो चुका है। क्रिएटिव, पनिशेबल एक सही वर्ड है। वेस्टर्न, ये सारे adjective हैं और ये करेक्ट फॉर्म है adjective की। इनकी जगह आप दूसरा फॉर्म लगाएंगे तो वो सेंटेंस आपका गलत हो जाएगा। जैसे silken dress, ill gotten money, proven fact, creative art, spoken English, southern hemisphere, इसकी जगह अगर, अगर आप साउथ हेमिस्फीयर बोलेंगे तो वो गलत हो जाएगा। टायर्ड मैन की जगह टायर मैन बोलेंगे तो गलत हो जाएगा। रिटन स्टेटमेंट, ये adjective फॉर्म है सारी। यहाँ हम देखते हैं आ, ये कुछ करेक्ट सेंटेंस दिए हैं मैंने कि adjective का किस तरीके से हम प्लेसमेंट करते हैं। जैसे ये दिया हुआ है she looked for a boyfriend intelligent decent and rich. तो ये बॉयफ्रेंड जो यहाँ पर दिया है ये एक नाउन है और इस नाउन को बताने के लिए कई सारे adjective का हमने यूज़ किया है। तो ये जो प्लेसमेंट है ये सही है, ये गलत नहीं है। तो यहाँ पर ये बताया है कि इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। The teacher august in his appearance commanded everyone's respect, ये सेंटेंस करेक्ट है। यहाँ पर हमने टीचर को डिफाइन किया है इस फ्रेज के द्वारा, तो ये सही है। ऑगस्ट का मतलब होता है मैजेस्टिक या शानदार, तो ये सेंटेंस भी सही है। इस तरीके से भी आप इन सेंटेंसेस को लिख सकते हैं। इन वर्ड्स में जो adjective है वो नाउन के बाद आएगा हमेशा। गॉड ऑलमाइटी बोलेंगे हम, ऑलमाइटी गॉड नहीं बोलेंगे। एयर अपरेंट उत्तराधिकारी को बोलते हैं। नाइट्स टेम्पोरल, ये सारे टाइटल्स हैं। लॉर्ड पैरामाउंट, ये आ, एक टाइटल है लॉर्ड पैरामाउंट, ये इसके बारे में आप डिटेल में आप पढ़ सकते हैं नेट पर। टाइम इमेमोरियल मतलब अनंत काल से। प्रेसिडेंट इलेक्ट, जो प्रेसिडेंट इलेक्ट हो चुका है। नोटरी पब्लिक, ये एक पोस्ट होती है, ये एक ऑफिशियल होता है जो नोटरी वगैरह करता है, ज़मीन की जो रजिस्ट्री होती है उनको करता है। तो ये सारे आप इसको आप देख लीजिए अच्छे तरीके से, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको आपको इसी तरीके से यूज़ करना है।
यहाँ पर देखिए, little is not used with quantity and number, instead small is correctly used. ठीक है, क्वांटिटी और नंबर के साथ, क्वांटिटी और नंबर जो वर्ड है उनके साथ हम लिटिल वर्ड का यूज़ नहीं करेंगे, उनके साथ हम स्मॉल वर्ड का यूज़ करेंगे। ये करेक्ट यूज़ है दा का और ऑफ का। बेटर से पहले यहाँ पर दा लगाएंगे हम जब हम दो व्यक्ति या वस्तु को कंपेयर करेंगे। और बेस्ट के बाद भी ऑफ आता है, बेस्ट से पहले दा और बेस्ट के बाद ऑफ, बेस्ट ऑफ ऑल जैसे हम बोलते हैं। तो ये करेक्ट सेंटेंसेज हैं। और use only positive degree in as, as और सो एज, एज और एज के बीच में और सो और एज के बीच में, इसमें हमेशा हम पॉजिटिव डिग्री का प्रयोग करेंगे। He is as better as his brother, ये गलत क्यों है? क्योंकि बेटर की जगह गुड का प्रयोग होगा। और सो एज हम लगाते हैं निगेटिव सेंटेंस में, ये निगेटिव है तो यहाँ पर हमने सो एज लगाया है और ये सेंटेंस आपका सही है। He ran as fast as he can, incorrect क्यों है? क्योंकि वो पास्ट में दौड़ा, वह उतनी तेज़ दौड़ा जितना तेज़ वो दौड़ सकता था। तो चूंकि रैन पास्ट में है इसलिए कैन की जगह यहाँ पर हम कुड का प्रयोग करेंगे। कुछ देखिए, एक ही व्यक्ति के बारे में हम दो adjective का यदि प्रयोग कर रहे हैं तो दोनों सेम फॉर्म में होंगे। जैसे गांधी के बारे में हम प्रयोग करें तो यहाँ पर एक नॉवलेस्ट है मतलब सुपरलेटिव डिग्री और एक वाइजर है यानी कंपैरेटिव डिग्री, तो दोनों ही हम सुपरलेटिव डिग्री में लेंगे यहाँ पर। ठीक है, तो ये नीचे वाला सेंटेंस आपका करेक्ट है। कुछ ग्रुप्स होते हैं और जैसे यदि मैं बोलूँ कि रिच, यदि मैं बोलूँ द रिच तो उसका मतलब होगा द रिच पीपल। यदि मैं बोलूँ द पुअर तो उसका मतलब होगा गरीब लोग। तो इस तरह के एक्सप्रेशंस में ये प्लूरल नाउन होती है और इसमें हम कभी भी इसमें एस नहीं लगाएंगे। The poors मैं नहीं बोलूँगा, the riches मैं नहीं बोलूँगा, तो इसमें कभी भी एस नहीं लगेगा। इसको आप देख लीजिए, ये अच्छा एक कॉन्सेप्ट है। द रिच, द रिच का मतलब है रिच लोगों का ग्रुप या आ, अमीर लोग, तो ये प्लूरल है यहाँ पर, तो इसलिए यहाँ पर एस नहीं लगेगा। इसलिए ये रिच चूंकि प्लूरल है इसलिए यहाँ पर एस नहीं लगेगा और ये इनकरेक्ट है। यहाँ पर देखिए the rich usually exploits poor में भी एस नहीं लगेगा, इसमें ये एस लगाया, ये गलत है। तो नीचे वाला सेंटेंस आपका सही है, the rich के साथ एक एक्सप्लॉइट आएगा और पुअर में एस नहीं लगेगा और उसके साथ द का प्रयोग होगा। यहाँ पर हम कुछ एक्सरसाइज करेंगे और इसमें मैंने ऑप्शंस दिए हैं, इससे काफ़ी कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होंगे। The doctor advised him to rest for, मतलब डॉक्टर ने उसको कुछ दिन आराम करने की सलाह दी। तो यदि हम फ्यू बोलेंगे तो इसका मतलब होगा ना के बराबर, निगेटिव वर्ड है ये, तो इसलिए यहाँ पर आपको बोलना पड़ेगा आ फ्यू, क्योंकि ये काउंटेबल भी है और इसका मतलब है कुछ दिन। फ्यू बोलेंगे तो इसका मतलब होगा ना के बराबर दिन।
Water I kept for you has been finished by him, मतलब जितना पानी मैंने आपके लिए रखा था वो पूरा का पूरा उसके द्वारा ख़त्म कर दिया गया है। तो पानी थोड़ा था लेकिन पूरा का पूरा उसके द्वारा फिनिश कर दिया गया है। तो इसलिए इसमें हम, चूंकि ये नॉन काउंटेबल है तो इसमें हम लगाएंगे द लिटिल, ए लिटिल नहीं आएगा यहाँ पर, क्योंकि हम ये बोल रहे हैं कि थोड़ा सा लेकिन पूरा का पूरा। तो उस सेंस को बताने के लिए हमेशा हम द लिटिल का प्रयोग करते हैं। The show was cancelled as people turn up to see it. Show कब कैंसिल होता है? जब उसमें ना के बराबर लोग आते हैं। तो ना के बराबर लोग को दिखाने के लिए हम लगाएंगे फ्यू, ए फ्यू नहीं लगाएंगे। I can not prepare tea for you there in milk, मैं चाय नहीं बना सकता क्योंकि रेफ्रिजरेटर में ना के बराबर दूध है। तो ना के बराबर को दिखाने के लिए आप बोलेंगे लिटिल, क्योंकि ये अनकाउंटेबल है इसलिए। Harder you work the better you perform, जितनी कड़ी मेहनत आप करते हैं उतनी अच्छी आपकी परफॉर्मेंस रहती है। इस तरह के सेंटेंसेस में हम, हम, हम हमेशा लगाते हैं दा, तो यहाँ पर आएगा आपका दा। अब आ जाइए next, gold is more precious than any other metal, क्योंकि यदि आप एनी बोलेंगे तो उसमें गोल्ड भी शामिल हो जाएगा। Gold is more precious than any other metal. और यहाँ पर देखिए diamond is more precious than, यहाँ पर आप क्या लगाएंगे, यहाँ पर आप लगाएंगे एनी, क्योंकि डायमंड जो है वो मेटल नहीं है, गोल्ड मेटल है, डायमंड मेटल नहीं है, तो इसलिए ये सेंटेंस में एनी आपका सही होगा। ही इज मोर वाइज हम लगाएंगे, एक ही व्यक्ति की दो क्वालिटी को हम कंपेयर कर रहे हैं तो इसलिए यहाँ पर मोर वाइज हम लगाएंगे। यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस हम और देखेंगे। ये जो वर्ड्स ऊपर दिए हैं यहाँ पर सीम, लुक, बिकम, इनके बाद हम adjective लगाएंगे, adverb नहीं लगाएंगे। और ये जो सेकंड लाइन जो दी है इनके बाद भी हम adjective लगाएंगे, adverb हम नहीं लगाएंगे। इन सेंटेंसेस को आप पढ़ सकते हैं। और नाउन का प्रयोग जब हम adjective की तरह करेंगे तो उसको हम प्लूरल में नहीं लिखेंगे। जैसे आई सर्जरी को, आई सर्जरी में सर्जरी नाउन है, लेकिन किसकी वो सर्जरी है, वो आंखों की सर्जरी है। तो आई का प्रयोग जो कि एक नाउन है उसको हम adjective की तरह यहाँ पर प्रयोग कर रहे हैं और उसका प्रयोग हम हमेशा सिंगुलर में करेंगे। नीचे वाला सेंटेंस आपका जो है वो सही है। Opposite of latter is, latter का अपोजिट क्या है, फॉर्मर है अपोजिट, और लेटर का अपोजिट अर्लियर है। ठीक है। Less means lower in number, lesser means lower in importance. Lesser word का हम यूज करते हैं जिसका मतलब होता है कि इंपॉर्टेंस में कोई चीज कम है। There are many lesser gods in the Hindu religion. कुछ ऐसे भी देवी देवता हैं जिनकी मान्यता कम है, कुछ मेन देवी देवता हैं और कुछ ऐसे देवी देवता हैं जिनकी मान्यता कम है।
काफ़ी ये थोड़ा सा लंबा है वीडियो, इसको आप ध्यान से देखें पूरे को। All my and both my are correct expressions, ये भी काफ़ी अच्छा कॉन्सेप्ट है। हमेशा आपको लिखना चाहिए all my, all my friends, all my brothers, all my sisters, my all नहीं, ये गलत है, ठीक है। टाइम्स के सेंस में जब आप टाइम्स यूज़ करते हैं तो उस सेंस में आप हमेशा पॉजिटिव डिग्री का यूज़ करते हैं। My house is four times as big as yours, ठीक है, बिगर नहीं लगाएँगे यहाँ पर हम। कई सारे adjective यदि यूज़ हो रहे हैं एक ही सेंटेंस में तो उनका जो सीक्वेंस होगा वो ये होगा, पहले क्वालिटी या ओपिनियन आएगा, फिर साइज आएगा, फिर एज आएगा, फिर शेप आएगा, फिर कलर आएगा, फिर ओरिजिन आएगा, फिर मटेरियल आएगा, फिर पर्पस आएगा। तो उसके लिए ये फॉर्मूला है ओसास कॉम्प। ओसास कॉम्प आप याद रख सकते हैं। यहाँ पर देखिए, the, the thief flashed a big red knife, ठीक है, तो बिग क्या है, साइज है, साइज पहले आएगा, उसके बाद फिर कलर आएगा, ठीक है, पहले साइज आएगा फिर कलर आएगा, तो ये सही है, बिग और रेड ये सही है। और यहाँ पर आप देखिए ब्लैक मतलब पहले कलर आ गया, ब्लैक कलर के बाद क्या लिखा है, जर्मन, मतलब ओरिजिन है जो, जो कि सही है, और उसके बाद आ गया आपका, आ, लेदर यानी मटेरियल, कलर ओरिजिन मटेरियल, तो ये सेंटेंस आपका सही है। यहाँ पर देखें आप, she bought a beautiful, beautiful एक क्वालिटी हुई, उसके बाद साइज आ गया, उसके बाद आपका शेप आ गया, उसके बाद आपका कलर आ गया, उसके बाद आपका पर्पस आ गया, और उसके बाद आपका नाउन आ गया। तो ये सेंटेंस भी इस तरीके से करेक्ट है। यहाँ पर देखिए, when an adjective require two different prepositions both should be used. यदि दो प्रपोजिशंस की ज़रूरत है तो दोनों आपको लगाने होंगे। जैसे यहाँ पर सीनियर है तो यहाँ पर आप टू लगाएँगे और यहाँ पर मोर के बाद आप देन लगाएँगे। तो यहाँ पर सीनियर के बाद टू यहाँ पर मिसिंग है, तो ही senior to and more experience than. तो ये सेंटेंस आपका इस तरीके से सही हो जाएगा। यहाँ पर हम कुछ गलत सेंटेंसेस पढ़ेंगे प्रैक्टिस के लिए। Anurag is eclipsed by his wife who is cleverer. देखिए दो हमने डिग्री दी है यहाँ पर, एक में हमने कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ किया है, तो यहाँ पर भी हमें कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ करना होगा। तो यहाँ पर आपको बोलना पड़ेगा more amusing, cleverer and more amusing. तो ये सेंटेंस आपका इस तरीके से सही हो जाएगा। A few word of gratitude are enough to express your feelings. A few जो होता है वो काउंटेबल होता है, काउंटेबल के बाद हम जो, जो नाउन लगाएँगे वो प्लूरल में लगाएँगे। तो यहाँ पर वर्ड की जगह आपको वर्ड्स बोलना पड़ेगा, एस लगाना होगा। ये सेंटेंस इस तरीके से आपका सही हो जाएगा। He feels that his trouble, he feels that his troubles as, as much और इवन मोर देन दे। यहाँ पर एज मच एज लगाना होगा आपको।
He feels his troubles as much as और इवन मोर देन दे। तो यहाँ पर एज मच एच आप लगाएँगे, पूरा इसको आप बोलेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं, the police arrived and discovered a large number of hoarded sugar. Hoarded sugar तो सही है, होर्डेड शुगर मतलब ऐसी शुगर जिसको जमा किया गया है, तो ये adjective का फॉर्म यहाँ पर सही है, लेकिन लार्ज नंबर हम शुगर के साथ नहीं बोलेंगे, शुगर के साथ हम बोलेंगे लार्ज अमाउंट। इस तरीके से सही हो जाएगा आपका। Krishna ran to the nearing grocery store to buy biscuits. देखिए ये ग्रॉसरी जो स्टोर था वो कहाँ पर था, पास में था, पास वाला ग्रॉसरी स्टोर पर वो गया कृष्णा। तो नियरिंग जो adjective है ये गलत है, नियर बाय इसको बोलना पड़ेगा, नियर बाय ग्रॉसरी स्टोर, ये गलत है, नियर नियरिंग। इस तरीके से सेंटेंस सही हो जाएगा। He is the most intelligent and also, यहाँ पर भी मोस्ट आपको लगाना पड़ेगा। मोस्ट इंटेलिजेंट यहाँ पर आपको बोला है तो यहाँ पर आपको बोलना पड़ेगा मोस्ट टैलेंटेड, ये गलत है, वेरी नहीं आएगा यहाँ पर। The railways have made crossing the track a punished offence. Punished offence की जगह आपको बोलना पड़ेगा punishable offence. Alms are given to the poors, poors में एस नहीं आएगा यहाँ पर, द पुअर बोलेंगे तो उसका मतलब होगा गरीब लोग। द नंबर ऑफ एप्लीकेशंस, यहाँ पर हम नंबर की बात कर रहे हैं, संख्या की, तो हैज़ यहाँ पर सही है, आ, लेकिन 50% एक, एक अमाउंट है, एक, एक सिंगुलर क्वांटिटी है, तो इसलिए यहाँ पर आप एज मैनी नहीं लगाएँगे, एज मच लगाएँगे। 50%, ठीक है, तो 50% काउंटेबल नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर आप मैनी की जगह इसमें मच आप लगाएँगे। यहाँ पर देखिए 2 lakhs of people attended the meeting held in parade ground. तो यहाँ पर जब, अ, डेफिनेट न्यूमेरिकल आर्टिकल होता है तो उसके साथ आप ऑफ नहीं लगाएँगे। आप लैक्स ऑफ पीपल तो बोल सकते हैं, लेकिन 2 लाख ऑफ पीपल नहीं बोलेंगे, 2 लाख पीपल बोलेंगे केवल, ठीक है। तो इस तरीके से इन सेंटेंसेस में आप, अ, इन सेंटेंसेस को करेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपना मुझे फीडबैक, अ, दीजिए, अ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ताकि हम अपनी परफॉर्मेंस को और इम्प्रूव कर सकें। कोई भी गलती आपको लगी हो रिटन में या स्पोकन में या बोलते समय, तो ज़रूर उसको इंडिकेट करिए, ज़रूर पॉइंट आउट करिए और मुझे बताइए कहाँ पर आपको गलती लगी, कोई वर्ड में, कोई सेंटेंस में, बोलते समय, स्पेलिंग में, कोई भी गलती आपको लगे, क्योंकि गलती किसी से भी हो सकती है। और इसको मुझे ज़रूर आप बताइए, इसको मैं अप्रिशिएट करूँगा फ़ोन के थ्रू या मेल के थ्रू। डेफिनेटली आप बताएँ इसको और डेफिनेटली मैं आपको अप्रिशिएट करूँगा। और ये है English Advantage ग्रुप फेसबुक पर, इसको आप ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you very much for watching this video. Thank you.